साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल HP SANSKRIT में। तो साथियों, जैसा कि हमने पिछले भाग में पोस्ट कोड सात सौ बासठ अर्थात क्लर्क की परीक्षा से संबंधित सभी प्रश्नों को हल किया, अब ये अभी हम इस भाग में पोस्ट कोड सात सौ तिरसठ जो कि क्लर्क की परीक्षा से संबंधित है और इवनिंग शिफ्ट में इसकी परीक्षा हुई, इसके प्रश्न पत्र को पूर्ण रूप से हल करेंगे। तो समय न गवाते हुए साथियों, पूर्ण वीडियो को आप देखें और सभी प्रश्न मैंने इसमें हल किए हैं और सभी प्रश्न जो है जीके से संबंधित हैं ऑलमोस्ट। तो और इसके अलावा यदि आपको किसी प्रश्न में संशय है तो आप सभी अर्थात जिस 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 प्रश्न में संशय लगता है अपने विचार जो है स्वतंत्र रूप से आप रख सकते हैं, लेकिन जिस भी विचार को यदि आप रख रहे हैं उसको साथ में आप लिख दें कि इस प्रश्न का यह उत्तर होगा और अपने संस्कार साथ में दिखाएँ साथियों की, क्योंकि यदि आप दूसरे व्यक्ति भी उन्हें पढ़े तो उसको भी पढ़ने में थोड़ा आ, आसानी लगे, ना कि आपके जो अपशब्द होंगे दूसरा व्यक्ति पढ़े उसके लिए भी कुछ उनका गलत प्रभाव पड़े। तो इससे अच्छा ये है कि आप भी जितने प्रश्नों के आप उत्तर देंगे उनका अपना आप संस्कार दिखाते हुए अपने प्रश्नों के हल बताएँ आप साथियों। तो सबसे पहले देखते हैं प्रश्न संख्या एक की तरफ। इसमें कहा गया है सेरिंगापट्टम अर्थात सेरिंगा पट्टनम जो है मैं आज़ादी का वृक्ष किसने लगाया था? तो साथियों यह जो लगाया था यह टीपू सुल्तान ने लगाया था सेरिंगापट्टनम में, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। बात करते हैं प्रश्न संख्या दो की तरफ। इसमें पूछा गया साथियों, यह प्रश्न जो था कंडक्टर की परीक्षा में भी आया था, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो वॉरेन हेस्टिंग्स थे, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या तीन है, विवेकानंद का मूल नाम क्या था? तो साथियों उनका मूल नाम जो था नरेंद्र नाथ दत्त था, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चार की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या चार में पूछा गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो साथियों वह थे सैयद अहमद खां, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या पाँच की तरफ देखते हैं तो इसमें पूछा गया है गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता जो उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या छः की तरफ। इसमें पूछा गया है झवेरी बहने किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो साथियों यह मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सात है, इसमें पूछा गया लाहो भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? तो साथियों लाहो जो लोक नृत्य है यह मेघालय का है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या आठ देखें तो इसमें पूछा गया है द्वितीय विश्व युद्ध कब घटित हुआ था? तो साथियों इसमें द्वितीय विश्व युद्ध पूछा गया है, तो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर पैंतालीस के बीच में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। प्रथम चौदह उन्नीस सौ चौदह से लेकर के उन्नीस सौ अठारह के बीच में हुआ था। प्रश्न संख्या नौ की तरफ देखते हैं तो प्रश्न संख्या नौ में पूछा गया है सूर्य की सतह का तापमान लगभग कितना है? तो साथियों सूर्य का इसका सतह का जो लगभग तापमान है छह हज़ार डिग्री सेल्सियस है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या दस है सबसे घना ग्रह कौन सा है? तो साथियों वह शनि है, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा।
प्रश्न संख्या ग्यारह है, इसमें पूछा गया है दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कौन सा होता है? तो साथियों दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन जो होता है बाईस दिसंबर को होता है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बारह की तरफ। इसमें पूछा गया है पृथ्वी का क्रोड बना हुआ है, तो साथियों यह बना है निकल और आयरन से बना है, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या तेरह की तरफ देखें तो इसमें कहा गया है सिस्मोलॉजी किससे संबंधित है? तो साथियों पिछले में आया था कंडक्टर की परीक्षा में कि रिक्टर पैमाना किस लिए होता है, तो भूकंप के लिए होता है। और भूकंप से संबंधित, जैसा मैंने पिछली वीडियो में कहा था, भूकंप से संबंधित अध्ययन जो होता है सिस्मोलॉजी कहलाता है, तो इसका सीटा ऑप्शन सही होगा। प्रश्न संख्या चौदह को यदि आप देखेंगे इसमें पूछा गया है कोयला किस प्रकार की चट्टान है? तो साथियों कोयला जो है यह आग्नेय चट्टान के अंतर्गत आता है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे प्रश्न संख्या पंद्रह में पूछा गया है इनमें से कौन सी हरित गृह गैस है? तो साथियों इनमें से जो है यदि आप देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड भी है, मीथेन भी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी है, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा, ऑल ऑफ these अर्थात ये सभी। प्रश्न संख्या सोलह है, इसमें पूछा गया है पछवा पवनें सामान्यतया किस दिशा में बहती हैं? तो साथियों यह बहती हैं दक्षिणी पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ, तो इसका ए ऑप्शन जो है सही रहेगा। आप देखते हैं प्रश्न संख्या सत्रह की तरफ। साथियों इस भाग में मैं आपको एक से लेकर के एक सौ सत्तर प्रश्न सभी का हल करवाऊंगा, तो वीडियो आप अंत तक जरूर देखें। प्रश्न संख्या सत्रह में कहा गया है निम्न में से कौन सा उच्च बादल के वर्गी के वर्ग में वर्गीकृत है? तो साथियों यहाँ पर पक्षाभ मेघ जो हैं यह उच्च बादल के वर्गीकृत में आते हैं। प्रश्न संख्या अट्ठारह है, प्रेयरी किस देश की घास मैदान है? तो साथियों ये यूएसए के हैं, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या उन्नीस है, इसमें पूछा गया है व्यापार तथा वाणिज्य के संदर्भ में सबसे व्यस्त महासागर कौन सा है? तो साथियों वह है हिंद महासागर, तो इसका सीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या बीस को देखें, इसमें कहा गया अट्ठी अड़तीसवीं पैरेलल अर्थात ये सीमा रेखा किसके बीच में है? तो साथियों ये अड़तीस जो है यह है उत्तरी और दक्षिणी कोरिया के बीच, तो इसका सीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या इक्कीस देखें, इसमें पूछा गया है एशियाई महाद्वीप में सबसे निम्न स्थान कौन सा है? तो साथियों इसमें आने वाला निम्न स्थान है लाल लाल सागर, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है नाइगर नदी जो है, नाइगर नदी जो है इसका उद्गम स्थान क्या है? तो इसका उद्गम स्थान है गिनी, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या तेईस देखें, इसमें पूछा गया है यूके का मैनचेस्टर निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो साथियों यूके का जो मैनचेस्टर है वह प्रसिद्ध है सूती वस्त्र के लिए, कॉटन टेक्सटाइल के लिए, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौबीस है, इसमें पूछा गया है नागा पहाड़ियाँ पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो साथियों वह है सरमती, तो इसका जो है डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या पच्चीस को देखें, इसमें पूछा गया है हिमाचल का हिमालय का सबसे तरुण हिस्सा कौन सा है? तो साथियों हिमालय का सबसे तरुण हिस्सा जो है शिवालिक है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा।
प्रश्न संख्या छब्बीस है, इसमें पूछा गया है एट डिग्री चैनल, अर्थात एट डिग्री चैनल पर लक्षद्वीप समूह को अलग करती है तो किससे करती है? तो वो मालदीव से करती है, तो इसका ए ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या सत्ताईस है, हीराकुंड परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो वह महानदी के ऊपर निर्मित है, तो इसका डेल्टा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है, इसमें पूछा गया है भारत में किस प्रकार की जलवायु है? तो साथियों भारत में जो है उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या उनतीस, इसमें पूछा गया है, प्रश्न संख्या उनतीस साथियों थोड़ा साफ नहीं है तो इसका एक बार पुनः मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। प्रश्न संख्या उनतीस में पूछा गया है नूनमती तेल परिशोधनशाला हिमा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो साथियों नूनमती जो पाई जाती है यह असम के अंतर्गत पाई जाती है, तो इसका सीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या तीस की तरफ, इसमें पूछा गया है भारत का सर्वप्रथम इलेक्ट्रिक ट्रेन थी, भारत की जो सर्वप्रथम इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिक ट्रेन जो थी तो साथियों वह थी डेक्कन क्वीन, तो इसका सीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या इकतीस इसमें पूछा गया है संविधान संविधान सभा द्वारा गठित नियम प्रक्रिया समिति, नियम प्रक्रिया समिति के नियम प्रक्रिया समिति के जो सभापति थे वो कौन थे? तो साथियों वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न है भारतीय संविधान के आमुख में स्वतंत्रता, सामान्यता, भाईचारा के आदर्श किस देश के संविधान से लिए हैं? तो साथियों यह फ्रांस से लिए हैं, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न है तैंतीस इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान का कौन सा भाग यूपीएससी तथा राज्य लोक सेवा आयोग से संबंधित है? तो साथियों वो पार्ट चौदहवां है, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या चौंतीस की तरफ, इसमें पूछा गया है, चौंतीसवें प्रश्न में पूछा गया है भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची दल बदल निषेध कानून से संबंधित है? तो साथियों दल बदल से संबंधित जो है वो दसवीं अनुसूची है, तो डेल्टा सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या पैंतीस में पूछा गया है गोवा किस वर्ष अस्तित्व में आया था? तो साथियों गोवा जो था उन्नीस सौ सतासी में जो था अस्तित्व में आया था, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या छत्तीस इसमें पूछा गया है एक विदेशी भारतीय में कितने वर्षों तक निवास करे तो उसको भारतीय नागरिकता प्राप्त होती है? तो साथियों बारह वर्ष रखी गई है, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न सैंतीसवां है कौन सी याचिका अवैध निरोध के संबंधित है? साथियों यह आर्टिकल थर्टी टू के अंतर्गत आता है, इसमें बंदी पृच्छता जो है इसके पांच भाग है, उसमें पहला बंदी पृच्छता है, उसमें यह आता है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या अड़तीस है, इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कार्यपालिका से न्यायपालिका को पृथक करता है? तो अनुच्छेद 50 है, आर्टिकल 50 इसका सही उत्तर रहेगा। प्रश्न संख्या हमारा है उनतालीसवां, इसमें पूछा गया भारतीय संविधान में निर्दिष्ट मूलभूत कर्तव्यों की संख्या कितनी है? तो मूलभूत कर्तव्य कितने हैं साथियों? तो बारह है, क्षमा करें ग्यारह है। ग्यारहवां जो है वो है छः से लेकर चौदह वर्ष के जो नया जोड़ा था शिक्षा के संबंधित था साथियों, तो इसके ग्यारह बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चालीस को देखें, इसमें पूछा गया है भारत का सबसे युवा राष्ट्रपति कौन था? तो साथियों भारत के इन ऑप्शंस में सबसे युवा जो थे वो थे एन संजीव रेड्डी थे साथियों। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या इकतालीस की तरफ, इसमें पूछा गया है भारत में प्रथम आपातकाल किस वर्ष घोषित किया गया था? तो साथियों जब भारत में जो पहली लड़ाई हुई थी उन्नीस सौ बासठ चाइना के साथ, उस समय में पहली बार आपातकाल घोषित किया गया था। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या बतालीस की तरफ, कौन सा एक स्थायी निकाय है? तो साथियों इनमें से कौन सा स्थायी स्थायी निकाय है? तो इसमें से स्थायी निकाय जो है राज्यसभा है, जिसके सदस्य जो हैं प्रत्येक प्रत्येक दो वर्ष में जो है साथियों एक बटा तीन, एक बटा छः परसेंट व्यक्ति जो है निकलते हैं। अगला प्रश्न है महा महाराष्ट्र में लोकसभा की कुल कितनी सीटें हैं? तो साथियों अड़तालीस सीटें हैं, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। अगला प्रश्न है भारत की न्यायिक व्यवस्था में सबसे सर्वोच्च कौन है? तो साथियों भारत के न्याय में सबसे सर्वोच्च जो है डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। इन ऑप्शंस में कोई भी नहीं, सुप्रीम कोर्ट जो है सबसे सर्वोच्च माना गया है, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न है एक राज्य में महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? तो साथियों एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट इसको कौन नियुक्त करता है? तो उस वह है गवर्नर, राज्यपाल, इसका डेल्टा इसका सही ऑप्शन रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या छतालीस की तरफ, इसमें पूछा गया है विद्युत आपूर्ति भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में आती है? तो साथियों विद्युत आपूर्ति जो है द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आती है, तो बीटा इसका ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या सैंतालीस देखें, इसमें पूछा गया है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन किस वर्ष गठित किया गया? तो साथियों वह गठित किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। नीति आयोग जो है इसके संदर्भ में नीति आयोग की फुल फॉर्म पूछी गई है, तो नीति आयोग की फुल फॉर्म है national institute of transforming India, तो इसका सीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का। उनचास नंबर प्रश्न है, देखिए गरीबी उन्मूलन जो है किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत था? साथियों गरीबी उन्मूलन की बात उठी थी पंचमी और छठी दोनों में था, तो पंचमी में ये शुरुआत हुई थी, तो इसका सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या पचास है, इसमें पूछा गया है वह किस प्रकार की बेरोजगारी कहलाती है जब उत्पादक क्षमता पर्याप्त मात्रा में नौकरी सृजन करने में अपर्याप्त हो? तो साथियों वह आती है संरचनात्मक बेरोजगारी, इसका ए ऑप्शन सही रहेगा प्रश्न संख्या पचास का।
अब चलते हैं प्रश्न संख्या इक्यावन की तरफ। इसमें प्रश्न पूछा गया है स्टार्टअप इंडिया स्कीम किस वर्ष लॉन्च की गई थी? तो साथियों वह 2016 में लॉन्च की गई थी। अगला प्रश्न है राउंड रिवॉल्यूशन अर्थात गोल क्रांति। तो साथियों गोल क्रांति जो है आलू से संबंधित है, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। टमाटर के लिए लाल क्रांति है साथियों। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या तिरपन की तरफ। इसमें पूछा गया है विश्व की ब्लैक टी का सबसे बड़ा उत्पादक उपभोक्ता देश कौन सा है? तो साथियों वह चाइना है। तो प्रश्न संख्या तिरपन का ए ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौवन देखें, इसमें पूछा गया है कौन सी औद्योगिक नीति प्रस्ताव भारत का आर्थिक संविधान कहलाता है? तो साथियों यह उन्नीस सौ छप्पन के आसपास का माना जाता है, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या पचपन देखें, इसमें पूछा गया है एशिया का प्रथम निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र 1965 में यहाँ स्थापित हुआ था। कहाँ हुआ था साथियों? वो कांडला में हुआ था, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या छप्पन है, इसमें पूछा गया है F E R A stands for, F E R A की फुल फॉर्म क्या है? तो साथियों इसकी फुल फॉर्म है फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, तो इसका सीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा प्रश्न संख्या छप्पन का। अब देखते हैं प्रश्न संख्या सत्तावन की तरफ चलते हैं। साथियों आप अंत तक बने रहें, हर एक प्रश्न को इसमें हल किया जाएगा। तो आगे चलते हैं प्रश्न संख्या सत्तावन की तरफ, या क्षमा करें, आगे चलते हैं इकसठ से लेकर अब सत्तावन तक हमने हल कर लिए थे। अट्ठावन प्रश्न है, सत्तावन प्रश्न है, इसमें पूछा गया है किस आयोग की अनुशंसा पर आरबीआई का गठन हुआ था? साथियों वो हुआ था हिल्टन यंग आयोग। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? तो 1935 में हुई थी साथियों। अब चलते हैं प्रश्न संख्या अट्ठावन की तरफ, इसमें पूछा गया है वह दर या रेट जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को वित्त प्रदान करती है क्या कहलाती है? तो साथियों वह कहलाती है रिवर्स रेपो रेट, तो बीटा इसका ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न है बीमा क्षेत्र का नियमन कौन प्राधिकार करता है? तो साथियों वो आरबीआई करता है, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या साठ है, किसे कागजी स्वर्ण भी कहते हैं? तो साथियों कागजी स्वर्ण के नाम से जो है यह ये जाना जाता है एसडीआर को, अर्थात स्पेशल ड्राइंग राइट्स को, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। अगला प्रश्न है SI unit of energy, energy के एसआई यूनिट क्या है? तो साथियों वह जूल है, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बासठ की तरफ, इसमें पूछा गया है वह उपग्रह जिसकी समय अवधि 24 घंटे कहलाती है, 24 घंटे होती है, वो कौन से होते हैं? तो साथियों वो स्थायी उपग्रह आते हैं। आगे प्रश्न संख्या तिरसठ है, इसमें पूछा गया है कौन सा पश्य दृश्य दर्पण के तौर पर प्रयुक्त होता है, अर्थात देखने में कौन सा प्रयोग होता है। साथियों पहले भी यह आया था कि मनुष्य दाढ़ी करने के लिए कौन सा दर्पण यूज़ करता है, यह कंडक्टर की परीक्षा में था। यहाँ पर पूछा गया देखने के लिए कौन से दर्पण का प्रयोग होता है, तो साथियों देखने के लिए जो दर्पण का प्रयोग होता है वो होता है उत्तल लेंस का, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौंसठ को आप देखें, इसमें पूछा गया है रेडियो धर्मिता की परिघटना किसने खोजी थी? तो साथियों यह जो खोजी थी ये खोजी थी हेनरी बेकरेल ने, तो इसका सीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या पैंसठ में देखें, इसमें पूछा गया है वनस्पति तेल से घी के उत्पादन के लिए कौन सा उत्प्रेरक प्रयुक्त होता है? तो साथियों उसके लिए प्रयुक्त होता है निकल, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या छियासठ है, इसमें पूछा गया है साधारण नमक है, साधारण नमक कौन सा है? तो सोडियम क्लोराइड है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या सतासठ की तरफ। इसमें पूछा गया है मनुष्य द्वारा उपयोग में लाई गई पहली धातु कौन सी थी? तो साथियों मनुष्य के द्वारा पहले तांबा जो था प्रयोग में लाया गया था, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अगला प्रश्न है सोल्डर किसकी मिश्र धातु है? तो साथियों वह है तांबा और टिन की, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सिक्सटी नाइन है, इसमें पूछा गया है सीएनजी में मुख्य रूप से होता है, तो साथियों सीएनजी में मुख्य रूप से ब्यूटेन होता है, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सत्तर को अब आप देखें, इसमें पूछा गया है ग्रेफाइट यह भी कहलाता है, तो यह काला संगमरमर कहलाता है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न है साबुन होते हैं, तो साबुन क्या होते हैं साथियों? तो साबुन के विषय में कहा जाता है यह उच्च बासीय अम्लों से सोडियम और पोटेशियम लवण इसमें पाए जाते हैं, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या बहत्तर में देखें, इसमें पूछा गया है प्रश्न संख्या बहत्तर में साथियों हम एक से लेकर एक सौ सत्तर सभी प्रश्नों को हल करेंगे। अभी हमने इकहत्तर प्रश्नों को हल कर लिए, बहत्तरवां प्रश्न है बैकेलाइट बना होता है, तो साथियों यह बना होता है, इसमें मूल रूप से ये दो प्रोडक्ट पाए जाते हैं, फॉर्मे फॉर्मेल्डिहाइड और फिनोल, तो यह जो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या तिहत्तर को देखें, इसमें पूछा गया है रासायनिक रूप से विनेगर है, तो साथियों स्थायी रूप से इसमें विनेगर जो है वो है एसिटिक एसिड, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। विटामिन सी है, तो साथियों विटामिन सी जो है यह आता है एस्कॉर्बिक एसिड, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न कोविड नाइन्टीन से संबंधित है, कोरोना से संबंधित पूछा गया है कोविड नाइन्टीन का कारक है, तो साथियों कोविड नाइन्टीन का जो कारक है मूल रूप से वह विषाणु है, तो डेल्टा ऑप्शन जो है सही रहेगा। वायरस है एक प्रकार का, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न में ही इसका उत्तर था कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस, हम मूल रूप से इस शब्द का प्रयोग कर रहे हैं इस समय आम रूप से। अगला नंबर प्रश्न संख्या छिहत्तर, इसमें पूछा गया है सामाजिक कीट कौन सा है, तो साथियों इनमें से सामाजिक कीट जो है वो तिल चट्टा है, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है इसका सही रहेगा। अब देखते हैं प्रश्न संख्या सतहत्तर की तरफ, इसमें पूछा गया है मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो साथियों मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि जो पीयूष ग्रंथि, और पहली कौन सी है तो वह यकृत है साथियों। तो इसका जो है मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो पीयूष ग्रंथि है साथियों। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या अठहत्तर की तरफ, इसमें पूछा गया है पथरी सामान्यतः बनती है, तो वो बनती है कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल से, तो इसका जो है सीटा ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न 79 इसमें पूछा गया है निमोनिया न्यूमोनिया जो है मानव शरीर के कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो साथियों वह करता है फेफड़ों को। तो प्रश्न संख्या 79 का जो है बीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या 80 है, इसमें पूछा गया है डॉली एक क्लोन क्या है? तो साथियों एक भेड़ की प्रजाति है, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 80 है साथियों, अब जीके हिमाचल से शुरू हुए प्रश्न, तो इसमें पूछा गया है 1990 में पूर्व महासू जिले की किस तहसील से किन्नौर पृथक हुआ था? तो साथियों वह हुआ था चीनी, तो इसका ए ऑप्शन जो है सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बयासी की तरफ। प्रश्न संख्या बयासी है, पीर पंजाल हिमालय के किस भाग की प्रसिद्ध श्रृंखला है? तो साथियों वह मध्य मध्य हिमालय श्रृंखला की है, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या तिरासी देखें, इसमें पूछा गया है कुमारवाह कुमारवाह झील जो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो साथियों यह मंडी में पड़ती है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। अगला प्रश्न संख्या चौरासी, इसमें पूछा गया है स्पीति नदी हिमाचल प्रदेश की कौन सी मुख्य नदी की सहायक नदी है? तो साथियों स्पीति जो है सतलुज की है, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या पिचासी को देखें, इसमें पूछा गया हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर समीप चैडविक जलप्रपात, चैडविक जलप्रपात जो है कहाँ पर है? तो साथियों वो समर हिल के पास है, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या छियासी की तरफ। तो प्रश्न संख्या छियासी जो था इस प्रकार से है आपकी स्क्रीन पर अभी, एक सेकेंड। प्रश्न संख्या हम छियासी में पर आ चुके थे, इसमें पूछा गया था नेहरू कुंड जो है हिमाचल प्रदेश की किस घाटी में है? तो साथियों नेहरू कुंड जो है हिमाचल प्रदेश की कुल्लू घाटी में है, सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सतासी को देखें, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मैकोरी जोत है? तो साथियों ये प्रश्न संख्या सतासी में जो मैकोरी जोत पूछा गया है यह कांगड़ा में पड़ता है, तो इसका ए ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या आगे चलते हैं अठासी की तरफ, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आ, किस जिले में हालदा त्यौहार मनाया जाता है? तो साथियों हालदा त्यौहार जो है लाहौल स्पीति में मनाया जाता है, डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न एट्टी नाइन है, इसमें पूछा गया हिमाचल के किस किस स्थान पर जयंती माता मंदिर है? तो साथियों कांगड़ा में स्थित है, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या नब्बे है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर जोरना मेला मनाया जाता है? साथियों कमेंट के माध्यम से बताएं। मेरे अनुसार चौपाल या सलूनी, इन दो ऑप्शन से कोई एक ऑप्शन सही होगा। कृपया कमेंट के माध्यम से ज़रूर इसका उत्तर बताएं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन और उसका उत्तर इस प्रकार से ज़रूर लिखें। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या इक्यानवे, उदयपुर का पुराना नाम क्या था? उदयपुर का जो पुराना नाम था साथियों वह था मृकुल, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। जो दोपहर में कंडक्टर की परीक्षा हुई थी उसमें आया था सुंदर नगर का पुराना नाम क्या था, तो वो बानेर था साथियों। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बानवे बानवे की तरफ में पूछे भागल राज राजसी राज्य की राजधानी थी, तो अर्की थी साथियों, इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। आगे प्रश्न संख्या आपके सामने तिरानवे है, इसमें पूछा गया है, इसके अंतर्गत पूछा गया है जन जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंग अनुपात तो नौ सौ बहत्तर साथियों, डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं आगे प्रश्न संख्या चौरानवे की तरफ। इसमें पूछा गया है, प्रश्न संख्या चौरानवे के अंतर्गत पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो साथियों हिमाचल प्रदेश के जो विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे उनका नाम था एन सी नंदी, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या पचानवे आप देखें, इसमें पूछा गया है the Himalayan district Kullu and Lahaul Spiti इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो साथियों इस पुस्तक के विषय में मैंने आपको एक वीडियो में पहले भी बताया था, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा A P F hard court, सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या छियानवे, इसमें पूछा गया है ओपी टाक किस चित्रकला शैली के लिए प्रसिद्ध के प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो साथियों वो यह जो थे मूल रूप से कांगड़ा के, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या सत्तानवे है, इसमें पूछा गया है सतानवे प्रश्न के अंतर्गत कि हिमाचल प्रदेश निजी शैक्षणिक संस्थान निगम नियमन आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो साथियों वो 2010 के अंतर्गत हुई थी, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या अट्ठानवे है, पीछे भी प्रश्न आ चुका है, सुकेती जीवाश्म ईंधन किस जिले में है? तो सुकेती जीवाश्म उद्योग जो है साथियों यह सिरमौर के अंतर्गत है, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या निन्यानवे है, वॉर मेमोरियल हिमाचल प्रदेश के किस स्थान के किस स्थान के समीप स्थित है? साथियों वॉर मेमोरियल जो धर्मशाला में है, यह कंडक्टर की परीक्षा में भी यह प्रश्न आया था। अब चलते हैं प्रश्न संख्या सौ की तरफ। इसमें है करछम बांगतू जल विद्युत परियोजना जो है किस नदी पर बनी है? तो साथियों वह बनी है सतलुज नदी के ऊपर, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ एक है, इसमें पूछा गया है यदि अंग्रेजी वर्णमाला का द्वितीय अर्ध उल्टे क्रम में लिखा जाए तो बाएं से सोलहवें अक्षर से सोलहवें अक्षर के दाईं ओर छठा अक्षर कौन होगा? तो साथियों वो होगा विक्ट्री, वी, ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 102 है, इसके अंतर्गत पूछा गया यदि C O M P R O M I S E शब्द के लिए प्रथम तथा छठा अक्षर आपस में बदला जाए तो दूसरा तथा सातवां अक्षर और इस तरह आगे, तो दाहिने से सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो दाएँ से जो सातवां अक्षर होगा साथियों वह होगा पी अक्षर, तो इसका जो है बीटा ऑप्शन सही रहेगा। इस प्रश्न में पूछा गया कौन सा अन्य से भिन्न है साथियों, तो इसका मैंने आपको पैटर्न बताया है। यदि आप इनको देखेंगे तो यहाँ पे बी सी कहा, एफ जी कहा, पी क्यू कहा, तो टी वी कहा साथियों। तो इस प्रकार यदि आप देखते हैं तो सबसे भिन्न जो है एक ही बन रहा है, डेल्टा बन रहा है टी वी। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 104 पर, जो कि इस प्रकार से है। प्रश्न संख्या 104 के अंतर्गत पूछा गया है, यदि लाल को पीला कहा जाए, पीले को नीला, नीले को सफ़ेद, सफ़ेद को हरा, हरे को गुलाबी, गुलाबी को बैंगनी, तो स्वच्छ आकाश का रंग क्या होगा? तो साथियों इस प्रकार से स्वच्छ आकाश का रंग जो होगा सफ़ेद होगा साथियों, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है 105, इसमें दिए गए, नीचे दी गई संख्या श्रृंखला में से ऐसे कितने नौ हैं जिनकी आगे तीन तथा पीछे जो है छः हैं। अगर इस प्रकार से आप इस आवृत्ति को देखेंगे साथियों तो इस प्रकार से इसका सही ऑप्शन जो आएगा तीन आएगा, सीट ऑप्शन इसका सही होगा। आगे देखते हैं, एक मंदिर में बीस सोपान हैं अर्थात स्टेप्स हैं। आगे क्या है, एक ही समय में नरेंद्र दो सोपान चढ़ता है और अखिलेंद्र एक सोपान नीचे उतरता है। यदि दोनों एक ही समय पर शुरू करते हैं तो एक समान गति रखते हुए कौन से सोपान पर वह दोनों मिलेंगे? तो साथियों इस प्रकार से वह चौदहवें सोपान पर मिलेंगे, चौदहवें स्टेप के ऊपर मिलेंगे, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 107 है, इसमें पूछा गया है लड़कियों की एक पंक्ति में सुबह बाएं से दसवीं और रूपा दाएं से ग्यारहवीं है। जब दोनों आपस में अपनी स्थान बदलती हैं तो रूपा से से पंद्रहवीं कौन है, पंद्रहवीं हो जाती है, अर्थात जब वो स्थान बदलती हैं तो वो पंद्रहवीं हो जाती है। और दूसरा जो है सुबह का बाएं ओर से कौन सा नंबर होगा साथियों, सुबह का नंबर यहाँ पूछा गया है। तो इस प्रकार से यदि आप देखें तो सुबह का जो है चौदहवां अंक हो जाएगा। तो आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 108 में इसमें पूछा गया है सुरेश अनिल से भारी है परंतु राजू से नहीं, अनिल जयेश से भारी है, कृष्ण सुरेश से भारी है परंतु राजू से हल्का है। सबसे भारी कौन है साथियों? सबसे भारी इस प्रकार से यहाँ पर राजू आएगा साथियों, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 109 की तरफ। इसमें पूछा गया है मैथिली एक खुले क्षेत्र में पूरब दिशा की ओर चलना चालू करती है और 35 मीटर चलने के बाद रुक जाती है। अब एक अपनी दाईं ओर मुड़ती है और 15 मीटर चलती है। अब उस प्रारंभिक बिंदु तक पहुंचने के लिए न्यूनतम कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी साथियों से? तो इस प्रकार से इसका जो ऑप्शन सही रहेगा, इनमें से कोई भी नहीं आएगा, तो इस प्रकार इसका डेल्टा ऑप्शन जो है सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 110। प्रश्न संख्या 110 में पूछा गया है यदि प्लस को गुणा लिखेंगे, गुना को माइनस, माइनस को प्लस, और लास्ट में पूछा गया है डिवाइड को प्लस करेंगे, तो इस प्रकार से यदि हम इस प्रश्न को हल करेंगे तो इसका सही ऑप्शन उत्तर क्या होगा? तो साथियों इस प्रकार से इसका उत्तर जो आएगा 19 आएगा। इसे आप कर सकते हैं आराम से, इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। जब हम इस समय हम चले हुए थे प्रश्न संख्या 110 के आसपास, तो देख लेते हैं एक बार यहाँ पर साथियों प्रश्न संख्या 111 पे आ चुके हैं। अब प्रश्न में पूछा गया है हाल गठित हाल ही में पुनर्गठित आपदा जोखिम न्यून न्यूनीकरण के राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म के सभापति कौन हैं? तो साथियों इसके सभापति जो हैं केंद्रीय गृह मंत्री होम मिनिस्टर हैं, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अगला प्रश्न है हाल ही में किस एयरपोर्ट का नाम छत्रपति शिवाजी महाराज एयरपोर्ट रखा गया है? तो साथियों औरंगाबाद एयरपोर्ट का नाम रखा गया है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। आप चलते हैं प्रश्न संख्या 113 की तरफ। हाल ही में United Nation Conference of Trade and Development द्वारा प्रकाशित आकलन के अनुसार कोरोना वायरस महामारी द्वारा किस देश के अर्थतंत्र को सबसे अधिक नुकसान हुआ है? तो साथियों यूनाइटेड नेशन को हुआ है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 114 की तरफ। इसमें पूछा गया ताज़ा क्यू एस वर्ल्ड रैंकिंग में भारत के किस अभियांत्रिक संस्थान ने उच्चतम रैंक प्राप्त किया है? तो साथियों वह दो संस्थान हैं, आईआईटी मुंबई और आईआईटी दिल्ली, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 115 है, इसमें पूछा गया है किस भारतीय ने एक सौ अट्ठाईसवां कॉमनवेल्थ पॉइंट एक सौ अट्ठाईसवां जो है Commonwealth point of light award जो है जीता है? तो साथियों इस अब नाम है जा, जादव पयेंग, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा, जादव पयेंग। आप भी देखते हैं प्रश्न संख्या 116, इसमें पूछा गया है वह समय सीमा कितनी है जिसके भीतर किसी सरकारी सेवक के विरुद्ध भ्रष्टाचार शिकायत को लोकपाल जो है को निपटारा निपटाना पड़ता है? तो साथियों 30 दिन के अंदर करना पड़ता है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं अगली प्रश्न संख्या की ओर। प्रश्न संख्या 117 है, इसमें पूछा गया है मोबाइल एप्लीकेशन हम सफ़र जो हाल ही में समाचारों में थी, ये सेवा किससे जुड़ी हुई है? तो साथियों यह मेरे अनुसार जो है ईंधन से जुड़ी हुई है। अब कमेंट के माध्यम से आप बताएँ किससे संबंधित है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 118 की तरफ। तो इसमें पूछा गया है मोहिनुद्दीन यासीन ने हाल ही में किस देश के नए प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली? तो साथियों इन्होंने जो शपथ ली है मलेशिया के प्रधानमंत्री के तौर पर ली है, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 119 इसमें पूछा गया है नीति आयोग द्वारा हाल ही में सतत व्यापक उद्देश्यों पर प्रथम पायलट पायलट परियोजना के तौर पर कौन से केंद्र शासित क्षेत्र का चयन किया गया? तो साथियों जम्मू कश्मीर का किया गया है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 120 है, इसमें पूछा गया 2020 तक भारत की कितनी भाषाओं को पारंपरिक भाषा का दर्जा दिया गया है? तो साथियों जे छः को दिया गया है, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 21 की तरफ। इसके अंतर्गत पूछा गया है सबसे पहले हमने फिलिंग इन द ब्लैंक्स को भरना है यहाँ से, तो प्रश्न संख्या 121 है, तो इसका है he is given up bad habits, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 122 को देखें, she comes along with me to see the circus, तो इसका ए ऑप्शन जो है सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बाईस की, एक सौ तेईस की तरफ से पूछा गया है, एक सौ तेईस के अंतर्गत है ही ही डिवोट, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही है, all his all all his energies to bear upon the task. अगला चलते हैं प्रश्न संख्या 124, इसमें पूछा गया है, इसके अंतर्गत है फिलिंग इन द ब्लैंक्स के अंतर्गत, तो the ship was drawn from the course by bad weather, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 125 है, इसमें पूछा गया है Ajay was कॉन्डेंडेड, तो इसका जो है डेल्टा ऑप्शन जो है, सी सीटा ऑप्शन जो है, Ajay was condemned सीटा option with a serious case, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। आगे प्रश्न संख्या में बोला गया है करेक्ट स्पेल कौन सी है इनमें से, तो प्रश्न संख्या 126 को पहले देख लेते हैं। इसके अंतर्गत आई सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा, C O M P A double S I O N A T A compassionate. तो अगला है प्रश्न संख्या 127, इसमें पूछा गया है तो इंस्टीट्यूशन की है I N S T I T U T I O N. अगला है प्रश्न संख्या 128, इसके अंतर्गत है S since S I N C E sincerely, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा, S I N C E R E L Y. प्रश्न संख्या 129 है, इसके अंतर्गत भी स्पेलिंग पूछे डिसिप्लिन की, D I S C I P L I N E discipline. आगे प्रश्न संख्या 130 है, इसके अंतर्गत कौन सी होगी, तो डेल्टा है, सीटा है ट्रस्ट वर्दी, तो T R U S T W O R T H Y. आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 131, इसमें अपोजिट मीन रखना है हमने, क्वेश्चन नंबर 31 है, तो इसका सही ऑप्शन जो रहेगा 31 का है बीटा टाइम। अगला प्रश्न संख्या 32 है, इसके लिए सही है मोविल सीटा ऑप्शन मोवेवोलेंस, मेल वॉलेंस, क्षमा करें M A L E V O L E N C E. आगे है प्रश्न संख्या 133, इसके लिए सही रहेगा पीस, पीस होता है शांति और व्यर्थ होता है गुस्सा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ चौंतीस, तो एक सौ चौंतीस का सही रहेगा अट्रैक्टिव डेल्टा। अगला है पैसिनेट का 135 का, तो इसका सही रहेगा काम। प्रश्न संख्या अब चलते हैं, एक वर्ड का यूज़ करना है तो एक सौ छत्तीसवां है, इसके लिए सबसे सही है ऑप्शन ए ऑडियंस। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस, इसके लिए सही रहेगा ऑप्शन बी। और प्रश्न संख्या 138 है, इसके अंतर्गत जो है वो सही रहेगा सीटा ऑप्शन। प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस के लिए सही रहेगा डेल्टा ऑप्शन। और प्रश्न संख्या 140 के लिए जो सही ऑप्शन है वह है क्राउड ऑप्शन ए। आगे चलते हैं शुद्ध के लिए, तो इसमें स्वाभाविक के रूप में शुद्ध रहेगा बीटा ऑप्शन, श्रीमान के लिए सीटा, टिप्पणी के लिए ए ऑप्शन सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 144 की तरफ, निर्दोष के लिए, तो निर्दोष के लिए सही है डेल्टा ऑप्शन। आगे है निरीक्षण के लिए, तो निरीक्षण के लिए बीटा ऑप्शन जो है प्रश्न संख्या 145 के लिए सही रहेगा। प्रश्न संख्या 46 के लिए यहाँ पे पर्यायवाची पूछा गया है, तो उन्नति का पर्यायवाची कौन सा होता है, तो साथियों वो होता है कौमुदी, डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। उग्र के लिए कौन सा रहेगा, तो प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस के लिए उत्पट, उत्कट रहेगा साथियों, डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। लिपिक, तो लिपिक के लिए है अक्षचरण, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ उनचास है जुकाम। जुकाम के लिए साथियों मेरे अनुसार जो है अपस्मार है। आप कमेंट के माध्यम से बताएं क्या होगा। मेरे अनुसार जो है अस्सी परसेंट अपस्मार है। अब चलते हैं रस्सी। रस्सी के लिए साथियों रज्जू प्रयोग होता है। अब प्रश्न है ठिकाने लगाना, तो इसके लिए है मार कर गिरा देना, सीटा ऑप्शन इसका आ, सही रहेगा। अगला प्रश्न है एक सौ इक्यावन, इसमें पूछा गया है घात में रहना, तो बुरा करने का अवसर ढूंढना, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या अब देख रहे हैं एक सौ तिरपन, इसमें पूछा गया है कागज भरना, तो कागज भरने के लिए हम मूल रूप से प्रयोग करते हैं बिना मतलब की बातें करना। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एक सौ चौवन, नेत्रहीन, तो नेत्र से हीन तत्पुरुष समास इसका उदाहरण रहेगा। अगला प्रश्न है लेखक, तो लेखक के लिए स्त्री में क्या होगा, तो लेखक का होगा लेखिका साथियों, डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। सज्जन, तो सज्जन बहुवचन में सज्जन ही रहता है। दाता, तो दाता के लिए विपरीत प्रश्न पूछा कि विपरीत अर्थ कौन सा होगा, तो साथियों दाता के लिए होगा कृपण, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठावन से लेकर के एक सौ साठ तक, इसमें हमने अर्थ बताने हैं। तो पहला है इरेगुलरिटी, तो अनियमितता, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला है प्रश्न संख्या एक सौ उनचास, इम्प्लीमेंटेशन का होगा कार्यान्वयन, और एक सौ साठ जो है इसका सही ऑप्शन रहेगा शिष्टमंडल। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ इकसठ, इसके अंतर्गत पूछा गया है उन्नीस सौ इक्कीस में हड़प्पा की खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने की थी साथियों, ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। आर्यन शब्द का शब्दशः अर्थ क्या है? तो साथियों इसका शब्दशः अर्थ जो रहेगा जन्म से उच्च, जन्म से जो उच्च होता है उसके लिए कहा जाता है। सरस्वती के लिए वैदिक नाम जो साथियों सा, सदा नीरा है, मेरे अनुसार कमेंट के माध्यम से बताएं यह सही है या नहीं, परंतु मेरे अनुसार जो है सदा नीरा ही है। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या एक सौ चौंसठ, इसमें पूछा गया है प्रश्न संख्या एक सौ चौंसठ के अंतर्गत है, इसमें पूछे कौन सा शासक गौतम बुद्ध के समकालिक था? तो साथियों वह थे कनिष्क, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ पैंसठ है, इसमें पूछा गया है बुद्ध के उपदेशों का संग्रह किसमें किया गया है? साथियों विनय पिटक के अंतर्गत किया गया है, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। अब प्रश्न संख्या एक सौ छियासठ को देख लें, इसमें पूछा गया है प्रश्न संख्या एक सौ छियासठ का प्रश्न में पूछा गया है अशोक का शासन का सिद्धांत तथा धम्म की नीति किस में अंकित है? तो साथियों वह जो मेरे अनुसार जो है माइनर रॉक्स एडिट अर्थात लघु शिलालेखों के अंतर्गत है। बाकी आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं यह सही है या इसका ऑप्शन जो सही है, कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं साथियों, ताकि ये सभी के लिए सहायक रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ सतासठ है, पल्लव की राजधानी क्या है? तो साथियों वो कांची है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ है, इसमें पूछा गया है दिल्ली के किस सुल्तान ने कुतुब मीनार का कार्य जो पूर्ण करवाया था? तो साथियों वो इल्तुतमिश ने पूर्ण करवाया था, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 169 है जो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है साथियों, निकोलो निकोलो कॉन्टी एक प्रवासी जो है किस देश का था? तो साथियों यह जो थे मूल रूप से इटली से थे, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। लास्ट प्रश्न साथियों, तुजुके बाबरी किसने लिखी थी? तो साथियों ये बाबर ने खुद अपनी आत्मकथा लिखी थी। तो साथियों आज के इस भाग में हमने पोस्ट कोड सात सौ तिरसठ के सभी प्रश्नों को हल किया, एक से लेकर के 170 तक के प्रश्नों को हल किया। यदि आपको कोई प्रश्न गलत लगता है तो निश्चित रूप से कमेंट करके उसका जरूर बताएं ताकि हम सभी के लिए सहायक रहे। मिलते हैं अगले भाग में अन्य किसी प्रश्न पत्र के साथ, तब तक के लिए नमो नमः साथियों।